Welcome back to my channel. So कैसे हैं आप सब लोग? तो ये आप देख सकते हो, ये सारे मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि मेरी pregnancy से रिलेटेड सारे टेस्ट, बहुत सारे मेरे टेस्ट वगैरह हुए थे, तो ये सारे मेरे टेस्ट हैं। आप लोगों को कोई भी सवाल हो तो ज़रूर मुझसे आप पूछ सकते हो। ये मेरा hospital का Card था जो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, जो मेरा hospital का Card था वो फर्स्ट थ्री मंथ्स में Card अवेलेबल नहीं कराते हैं, बिकॉज, अ, कुछ भी दिक्कत हो जाए या उनको लगता है कि, अ, ये एक दो महीने दिखाएंगे, उसके बाद में कहीं भी किसी और डॉक्टर के पास चले जाएंगे, इस वजह से वो नहीं अवेलेबल कराते हैं या कोई और रीज़न होगा, I don't know. So fourth month में मेरा ये, अ, hospital का Card बना था। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी 2000 लास्ट जो pregnancy थी 2019 में हुई थी। तो यहाँ पर ना आज मैं आपको वेट दिखाना चाहूँगी। ये जो मेरी pregnancy थी ना, अ, ये समथिंग 65 वेट पर स्टार्ट हुई थी, 65 और 66, सॉरी मुझे याद नहीं है, डॉक्यूमेंट्स मिलेंगे तो मैं आपको ज़रूर मैं शेयर करूँगी। फोर्थ मंथ जब स्टार्ट हुआ मेरा, तो जो मेरा वेट था वो 69.1 के, अ, के जी था। देन यहाँ पर जो सेकेंड विजिट हुई थी मेरी, उसमें मेरा से, अ, 71.3 के जी हो चुका था। मतलब कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 हफ्ते बाद यहाँ पर 13 वीक्स, अ, 2 डेज़ पर है और यहाँ पर 16 वीक्स पर मेरा जो वेट था वो ऑलमोस्ट 2 किलो के आसपास बढ़ चुका था। अ, उसके बाद में जो मेरी सेकेंड, अ, विजिट हुई, सॉरी थर्ड विजिट हुई, जब मेरा फिफ्थ मंथ स्टार्ट हुआ तो मेरा बहुत कम वेट बढ़ा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 71.9 के जी था, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ 600 ग्राम ही बढ़ा था। आई डोंट नो क्यों, बट, अ, बढ़ना चाहिए। अ, कितना बढ़ रहा है वो मैटर नहीं करता है, चाहे आपका थोड़ा बढ़े, अ, कुछ ग्राम्स में बढ़े या किलो में बढ़े, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, बट आपका बढ़ना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 71.9 हो चुका था। देन उसके बाद में, अ, जो मेरे ब्लड टेस्ट हुए थे ना, वो मेरे, अ, होने स्टार्ट हो चुके थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 जनवरी को जो मेरा वेट था एक्चुअल वो था seventy two point three, seventy two point three K G. तो यहाँ पर 72 किलो 300 ग्राम मेरा जो वेट था वो बढ़कर हो चुका था। यहाँ पर आप धीरे-धीरे देखोगे तो मेरा कंटिन्यूसली वेट बढ़ता चला गया। यहाँ पर आप डायरेक्टली देखोगे, यहाँ, अ, मेज़र कर सकते हो, गैप देख सकते हो आप। अ, सिर्फ और सिर्फ 20 दिन में मेरा यहाँ पे 2 किलो वेट बढ़ा था। जी हाँ, 2 किलो 200 ग्राम वेट बढ़ा था। इसकी अगर मैं बात, इसकी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर फिर मैं 20 दिन के, अ, सॉरी 15 दिन के बाद गई थी, अ, तो मेरा 76.6 केजी हो चुका था। तो यहाँ पर इतने सारे वेट्स में आप क्या ऑब्जर्व करोगे ना, जो स्टार्टिंग के मंथ्स होते हैं उसमें फिर भी कम वेट बढ़ता है, बट जब लास्टिंग जो आपके मंथ्स चल रहे होते हैं, अ, मतलब कि, अ, जो आपका लास्ट ट्राइमेस्टर होता है उसमें आपका वेट काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ रहा होता है। समथिंग 1 के जी पर मंथ और वन एंड हाफ के जी पर मंथ, इस तरीके से जो भी आपकी बॉडी अलाउ करती है उस तरीके से, जो भी आपकी डाइट है उस तरीके से यहाँ पर आपका वेट बढ़ता दिखाई देगा।
सो I hope ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि स्टार्टिंग के डेज़ में फिर भी कम वेट बढ़ता है, बट लास्ट में आते आते आपका वेट काफ़ी अच्छे से बढ़ने लग जाता है। Thank you so much for watching. किसी भी तरीके के सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।